नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। और आज मैं शुरू करने जा रही हूँ Surender Mohan Pathak का लिखा हुआ नॉवल बहुरूपिया, जिसके लिए फरमाइश की थी मेरी माँ और करण अरोड़ा ने। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग इसे पसंद करेंगे और आपकी भी फरमाइश या कोई कहानी या उपन्यास, कविता जो आप मेरी आवाज़ में सुनना चाहें तो आप ज़रूर मुझे बताइए। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपकी पसंद की फरमाइश को पूरा कर सकूँ। थोड़ा लेट हो सकता है पर ज़रूर करूँगी। तो शुरू करते हैं नॉवल बहुरूपिया। वो मुर्गाबी थी जो खुद ही मेरे सर पर आकर बैठ गई थी, इसलिए यूअर्स ट्रूली को उस सेंस ऑफ अचीवमेंट का एहसास नहीं हो रहा था जिसका कि मैं आदी था। जनवरी का महीना था और सांझ ढले से वो भगवान दास रोड वाले मेरे नए फ्लैट पर मेरे साथ थी। उस वक्त ग्यारह बजने को थे और मैं समझता था कि सत्संग काफ़ी हो गया था, पिकनिक काफ़ी से ज़्यादा हो गई थी, लिहाजा मेरे जहन उसको रुखसत करने की कोई तरकीब सोचने में मशगूल था। कोई ऐसी तरकीब जिसके तहत मुझे उसको रुखसत करना ना पड़ता, वो खुद ही रुखसत हो जाती बाइज्जत, बिना कोई ऑफेंस फील किए। वैसे ऐन उलट भी होता तो मुझे कोई एतराज़ नहीं था। पाँच घंटे के मुतवातर मौज मेले के बाद, फुल ट्रीटमेंट के बाद काहे को होता भला। छः महीने से मैं उससे वाकिफ़ था और उस दौरान उसे लाइन मारने का कोई मौका मैंने नहीं छोड़ा था, लेकिन नाउमीदी ही हाथ लगी थी। आंखों का मिकनातीसी सूरमा भी उस बार काम नहीं आया था। कच्चे धागे से बंधे सरकार नहीं चले आए थे और आज जब ऐसा हुआ था तो कच्चे धागे की भी ज़ोर नहीं पड़ी थी। जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया, मुर्गाबी खुद ही मेरे सर पर आ बैठी थी। अब हाजिर को हुज्जत कौन करता है, दान की बछिया के दांत कौन गिनता है। लेकिन ये बात रह रह कर मेरे जहन में कुनमुना रही थी कि ऐसा हुआ तो क्यों कर हुआ, कोई वजह तो मेरी समझ में ना आई। लेकिन यूअर्स ट्रूली का जाति अनुभव है कि जिस बात का कोई मतलब ना हो उसका ज़रूर कोई मतलब होता है। पाँच घंटे की लंबी तफरी से मैं राजी था, संतुष्ट था, तृप्त था और अब तफरी को फुल स्टॉप लगाने का ख्वाहिशमंद था। बावजूद किसी गुण ज्ञानी महानुभाव के कथन के कि सेक्स इज़ नेवर एनफ, इस संदर्भ में खाकसार अपनी जाति राय ये जोड़ना चाहता है कि इस फानी दुनिया में सेक्स से बेहतर कुछ हो सकता है, सेक्स से बदतर कुछ हो सकता है, लेकिन सेक्स जैसा कुछ नहीं हो सकता। दूसरे, आपके खादिम के साथ कुछ अच्छी बीते तो उसे दहशत होने लगती है कि पता नहीं आगे क्या बुरा होने वाला था जिसकी कि वो भूमिका थी। तीसरे, आदमी का बच्चा लालच से नहीं बच सकता क्योंकि वो पूरा ख्याल रखता है कि लालच उसके बच के ना निकल जाए।
इसलिए गुज़श्ता पाँच घंटों से वो मेरे पहलू में थी। साहिबान, मुझे उम्मीद ही नहीं, यकीन है कि इतने से ही आपको एहसास हो गया होगा कि Sudhir Kohli the only one एक बार फिर आपसे मुखातिब है। बाज़ लोग मुझे लकी बास्टर्ड भी कहते हैं और कितनी ही बार मैं खुद भी अपने को इसी अलंकार से नवाज कर खुद अपनी पीठ थपथपाता हूँ। लेकिन कोसने के तौर पर नहीं, गाली के तौर पर नहीं, तारीफ़ के तौर पर कहते हैं। अलबत्ता ये तफ्तीश का मुद्दा है कि कहते वक्त उनका ज़ोर लकी पर ज़्यादा होता है या बास्टर्ड पर। बहरहाल आपके खादिम को इस अलंकरण से कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि किसी भी वजह से सही नाम तो है ना सुधीर कोहली का दिल्ली शहर में और आसपास चालीस कोस तक। बदनाम भी होंगे तो क्या नाम ना होगा के अंदाज़ में। जो शोला बदन खातून इस वक्त मेरी शरीक फ़्लैट थी, जो मेरे साथ हम बिस्तर थी और ड्रिंक शेयर कर रही थी और भी पता नहीं क्या कुछ शेयर कर रही थी, कर चुकी थी और अभी आगे करना चाहती थी, उसका नाम अंजना रांका था। मेरे और उसके उस घड़ी के साथ की अहम तरीन वजह ये थी कि खाकसार की पसंद की हर चीज़ उसमें थी। लंबा कद, छरहरा बदन, तनी हुई सुडौल छातियाँ, पतली कमर, भारी नितम, लंबे सुडौल गोरे चिट्टे हाथ पाँव, खूबसूरत नया नक्श, रेशम से मुलायम खुले काले बाल, एंड what not. कोई खामी थी तो बस यही थी कि शिकारी ने शिकार का सुख नहीं पाया था, शिकार खुद ही शिकारी के हवाले हो गया था। वाह, एकदम मेरी छाती पर से सर उठाकर वो बोली, मज़ा आ गया। पक्की बात? हाँ, that's good news, of course it is. तो फिर छुट्टी करें क्या? Shall we call it a day? अरे क्या कह रहे हो? तुमने बोला ना मज़ा आ गया, यानी कि मिशन अनकम्प्लिश्ड, तो फिर रात खोटी करने का क्या फ़ायदा? क्या? अरे तुम पागल तो नहीं हो? हम्म, तभी तो तुम्हारे साथ हूँ। क्या क्या बोला? तुम्हारा पागल दीवाना शैदाई हो, तुमने क्या समझा था? मैंने मैंने तो I will have another drink. अभी हुक्म की तालीम होती है मालिका आलिया, अभी ड्रिंक पेश होता है, लेकिन लेटे लेटे तो ड्रिंक नहीं बनाया जा सकता ना, ना सर्व किया जा सकता है। नो हो यस। तो फिर मेरी छाती पर से उठो। हो, उसने परे करवट बदली। मैंने उठकर दो ड्रिंक्स तैयार की। रिफ्रेश चीयर्स, एक उसे सौंपता हुआ मैं बोला, cheers and many happy return of the day and night. आमीन। उसने विस्की का एक घूंट हलक से उतारा और होठ चटकाए। मज़ा आ गया। फिर आ गया। हाँ, अरे रोक के रखना था ना, पहले जाने क्यों दिया?
मालूम? क्या? म्यूज़िक हो, ड्रिंक्स हो, तो और क्या चाहिए ज़िंदगी में? क्या चाहिए? मैंने बोला था ना, एक दिन मैं खुद ही चली आऊँगी, देख लो चली आई। इसी बात का तो अफसोस है। क्या इतनी देर लगा दी चले आने में, तरसा दिया। हो, मैं तो कुछ और ही समझी थी। तुम क्या समझी थी? आ, छोड़ो, कुछ कम समझती हो जाने मन, कुछ और ज़्यादा समझती हो। वैसे एक बात बोलूँ? दो बोलो। You know how to serve a woman. किसी को अच्छा हैंडसम नसीब होगा। स्वीट हार्ट, तुम्हें तो इतना भी मालूम है, मेरे को तो ये भी मालूम है कि किसे हैंडसम हस्बैंड नसीब होगा। अच्छा, किसे नसीब होगा? तुम्हें? वो खामोश हो गई, जैसे जो मैंने कहा था उसे समझने की कोशिश कर रही हो, हावी होते नशे को दरकिनार करके समझने की कोशिश कर रही हो। मैं समझी नहीं। मैं समझाता हूँ ना, देखो, छः महीने से हम एक दूसरे से वाकिफ़ हैं। आज के रफ्तार के ज़माने में ये अरसा कोई कम नहीं। अब हम हमेशा वाकिफ़ ही तो बने नहीं रह सकते ना। मेरे ख्याल से अब हमें भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। भविष्य के बारे में सोचना चाहिए? क्या? बल्कि सोचना क्या है जाने मन, शादी कर लेते हैं, समझो हो गया भविष्य के बारे में सोचना। शादी? खाना आबादी, मैं बोला, जबकि शादी के मामले में मेरी जाती राय खाना बर्बादी के ज़्यादा करीब थी। अभी हस्बैंड के बारे में मैंने जो कहा था, लगता है सच में ही नहीं समझी तुम। लेकिन शादी? और मैंने क्या कहा? इतनी जल्दी? कोई जल्दी नहीं डालनी, रफ्तार के ज़माने के लिहाज से कोई जल्दी नहीं। हम्म, मैंने तो ये सोच के कहा कि तुम्हारे मन की भी यही मुराद होगी। वो तो है, वो तो, लेकिन तो फिर ठीक है, एक डेढ़ महीने में हम एंगेजमेंट की रस्म अदा कर लेंगे, फिर भगवान ने चाहा तो एक डेढ़ साल बाद। एक डेढ़ साल बाद? पागल हुई हो अभी? तुम्हारा मतलब है आजकल में? अरे अभी अभी, मैंने अभी बोला कि नहीं बोला? What nonsense, मेरी जॉब का क्या होगा? तुम कोई जॉब करती हो? ये तो तुमने मुझे कभी बताया ही नहीं। अरे वुडलैंड क्लब में जहाँ तुम अक्सर आते हो, और मैं क्या करती हूँ वहाँ? वो भी जॉब कहलाती है तो, और नहीं तो क्या? तफरी मौज मस्ती भी जॉब होती है? कमाल है। मैं तो समझा था कि वो तुम्हारा शाम का महज शगल था। जॉब तो वो होती है ना जो रेगुलर नाइन टू फाइव हो। नॉनसेंस। जवाब दो। सवाल का पता लगे तो जवाब दो ना। मैंने कहा था मेरी जॉब का क्या होगा? क्या होगा? एक घंटे की छुट्टी ले लेना। ए, एक घंटे की छुट्टी? अरे शादी करनी है या आईब्रोज बनवानी है? ओके ओके, हाफ डे की सही।
लेकिन इतनी जल्दी शादी तो कोर्ट में भी नहीं होती, पहले एक महीने का नोटिस देना पड़ता है। हम मंदिर में शादी करेंगे, गंधर्व विवाह, जो कि हमारी सदियों पुरानी परंपरा है। एक हार तुम मुझे पहनाओगी, एक मैं तुम्हें पहनाऊंगा, बस हो गई शादी। मजाक कर रहे हो? मैं सीरियस हूँ। तुमने शादी के अटूट बंधन में बंधने से इनकार किया या आनाकानी की तो मैं समझूंगा कि हम इतने करीब होते हुए भी हकीकतन अजनबी हैं। हैं? नहीं नहीं। गुड, तो फिर कल सुबह ही हम पति पत्नी होंगे, फिर हनीमून होगा, फिर एक्सटेंडेड हनीमून होगा, फिर बच्चे होंगे। बच्चे? बच्चे होंगे? और क्या नहीं होंगे? और क्या मैं वो हूँ या तुम वो हो? वो तो सब ठीक है, लेकिन बच्चे? बारह से कम मुझे हरगिज़ कबूल नहीं होंगे। सब के सब क्रिकेटर। मुल्क में एक सचिन है, हमारे घर में ग्यारह सचिन होंगे। जमा अपना एम्पायर। इस वास्ते तुम तुम पागल हो गए। दीवाना my dear, दीवाना, शैदाई। पहले भी बोला, तुम्हारा फुल दीवाना कह के लोगों ने मुझे अक्सर बुलाया है, मालूम? What nonsense. अगर पूछा किसी ने हाल ये किसने बनाया, मैं तेरा नाम लूँगा सुष्मिता। सुष्मिता? मेरा नाम सुष्मिता है? आ, मालूम मालूम, वही तो बोला, सुष्मिता माय हनी पॉट। तुम्हें नशा हो गया है। अरे मेरा नाम अंजना है। दो दो नाम, वाह, एक टिकट के दो मज़े, कभी अंजना कभी सुष्मिता। मैं तरन्नुम में बोला, कभी सुष्मिता कभी अंजना, हाय अल्लाह मर जाए दिल वाले। Sudhir Kohli, yes my love, तुम्हारा दिमाग चल गया है। अरे कहाँ गया चल के, साला कहीं इतनी दूर ना निकल जाए कि शादी में पंगा पड़ जाए, क्योंकि मैंने दिल से शादी करनी है, दिल से। अभी तो कह रहे थे कि मेरे से शादी करनी है, दिल से तुम्हारे से शादी करनी है। उफ, मैं मैं जाती हूँ। जाती है तो जा, ओ जाने वाली जा, मेरे दिल से धड़कन से जा सके तो जानू। जब दिमाग ठिकाने आ जाए ना तो खबर कर देना। अच्छा तो ये बात है। क्या बात है? अब आई ना असलियत सामने। कौन सी असलियत? जो मैं तुम्हारे चेहरे पर किताब की तरह पढ़ सकता हूँ। अच्छा, क्या पढ़ सकते हो? पढ़ चुका हूँ। क्या? जो तुम इस घड़ी अपने आप से कह रही हो। ओह my God, अरे क्या क्या?
तुम अपने आप से कह रही हो मैं क्या हूँ और ये सुधीर क्या है? क्यों मैं इस जैसे ढक्कन के साथ अपना वक्त बर्बाद कर रही हूँ? मैं मैं कह रही हूँ तुम्हें ढक्कन? देख लो, अभी भी कह तो रही हो। लेकिन माना तुम सुंदर हो, अति सुंदर हो, बढ़िया बनी हुई हो, सामने से कोहनी तक आती हो और मैं तुम्हारे मुकाबले में कहीं नहीं ठहरता, ख़ासतौर से सामने से कोहनी तक कहीं तक नहीं आता। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मुझे ढक्कन समझो। ओ गॉड, यकीन नहीं आता। अरे मैंने तो कभी भी, खुद मुझे यकीन नहीं आता। तुम्हें क्या यकीन नहीं आता कि कि हमारे बीच सब ख़त्म है? सब ख़त्म है? रोमांस, कोर्टशिप, शादी, गृहस्थी, बच्चे। यकीन करने के लिए मैं तुम्हें जुबानी सुनना चाहता था, अब वो भी सुन लिया। क्या सब ख़त्म? यकीन तो नहीं आता, लेकिन समझो, मेरे टूटे दिल की आवाज़ सुनो। जब दिल टूटता है तो बड़ी दर्द भरी आवाज़ निकलती है, जो कभी कहती है ओ जाने वाले हो सके तो लौट के आना, तो कभी कहती है ओ जाने वाले बालम बालम लौट के आ, लौट के आ। खैर, ज़िंदगी ऐसे ही चलती है। You win some, you lose some. My किस्मत is such that I win less and lose more. लेकिन परवाह नहीं, अब जा मेरी एक्स जा। एक्स? अभी से? अभी तो पूरा एक मिनट भी। जा, जाके अपनी पसंद का अपना घर संसार बसा। किसी नॉन ढक्कन से दिल, जिगर, किडनी, कलेजा, फेफड़े, पैंक्रियाज लगा। इंकी पिंकी पप्पू टीनू बना। फिर भी इस हकीर फ़कीर सुधीर का ख्याल आए तो कभी आना, अपने बच्चों को भी लाना। मैं फिर तरन्नुम मोड़ पे पहुंचा। अपने उनको भी लाना, चाय वाय पी के जाना, कभी हफ्ते महीने या साल भर में। Sudhir Kohli? वो उछल कर खड़ी हुई और दांत पीसती बोली, yes my dear, fuck you, I reciprocate the feelings my honey pot. आनन फानन में वो कपड़े पहनने लगी। मिशन अकम्प्लिश्ड, मैं मन ही मन बोला। तभी कॉल बेल बजी। वो सक पकाई। उसने सशंक भाव से पहले दरवाजे की तरफ और फिर मेरी तरफ देखा। टाइम से मैं बेखबर नहीं था, लेकिन फिर भी अनायास मेरी निगाह वॉल क्लॉक की ओर उठी। ग्यारह बजकर पाँच मिनट। कौन होगा? वो बोली। मैंने भी हैरानी से कंधे उचकाए। मैं नहीं चाहती कि किसी को यहाँ मेरी मौजूदगी की खबर लगे। किसको? ये कौन जानता है तुमको कि तुम यहाँ हो? उसने जवाब नहीं दिया।
सच पूछो तो मैं भी नहीं जानता कि कौन आया है, खुद मैं यहाँ पर नया हूँ। तो फिर फिर क्या? कॉम्प्लेक्स का कोई होगा शायद सिक्योरिटी स्टाफ से। उन्हें मेरी यहाँ मौजूदगी की खबर नहीं लगनी चाहिए। You are talking nonsense. Security को पहले से खबर है, वरना यहाँ पहुँच भी ना पाई होती तुम। कोई कोई और हुआ तो? तो बेडरूम में नहीं घुस आएगा, यहीं टिकना। दरवाज़ा खोलना ज़रूरी क्यों है? जो आया है जवाब नहीं मिलेगा तो टल जाएगा। तुम बात का बतंगड़ क्यों बना रही हो? रात की इस घड़ी कोई कॉल बेल बजा रहा है तो नाहक तो बजा नहीं रहा होगा, कोई ख़ास बात ही होगी। यहीं टिको, मैं देखता हूँ। अनिश्चित भाव से उसने सहमति में सर हिलाया। मैंने एक ड्रेसिंग गाउन से पहना और बाहर जाकर दरवाज़ा खोला। चौखट पर मुझे एक अधेड़ महिला दिखाई दी। वो हुड वाली बरसाती ओढ़ी थी और पूरी तरह से भीगी हुई थी। जाहिर है बाहर बारिश हो रही थी या होके हटी थी। अपने अभिसार के दौरान मुझे इस बात की कोई खबर नहीं लगी थी। यस, आ, मैं भीतर आ सकती हूँ? सहमति में मैंने सर हिलाया और एक तरफ हटा। भीतर आकर उसने खुद ही अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया और फिर सबसे पहले अपनी बरसाती उतारी। नीचे वो शलवार सूट और मैचिंग कार्डिगन पहनी थी। उसका जिस्म कसा हुआ था, कद लंबा था, उम्र से वो पैंतालीस के करीब की जान पड़ती। ज़्यादा की भी हो सकती थी, लेकिन रख रखाव बढ़िया हो, पैकिंग पॉलिश उम्दा हो, मुखर्जी की ज़बान में ठीक से डेंटेड पेंटेड हो तो क्या पता लगता है उम्र का। आप सुधीर कोहली ही हैं ना, Famous private detective? Sudhir Kohli हूँ मैडम, पीडी हूँ। फेमस के बारे में सुना है कि हूँ। मैं नाम से ही वाकिफ़ थी, नाम के पीछे किसी नौजवान की उम्मीद नहीं कर रही थी। तो क्या अब करेंगी या नाउम्मीद होके लौट जाएंगी? नहीं नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है। आप ज़्यादा ही मुतमईन होती हैं, अगरचे कि मैं कोई उम्र दराज शख्स होता जिसकी उम्र ही इस बात की गवाही दे रही होती कि उसे पीडी होने का बीस साल का तजर्बा था, तीस साल का तजुर्बा था, चालीस साल का। हाँ mister Kohli, I didn't mean any offence. आपकी तारीफ़? वेल, मेरा नाम श्यामली तोशनीवान है। तोशनीवान? मेरे जहन में कई घंटे खड़की। मैंने नए सिरे से उसका मुआयना किया तो मुझे उसके कानों में हीरे के टॉप्स और एक उंगली में हीरे की अंगूठी के दर्शन हुए। गले में वो जो हार सा पहने हुई थी वो भी प्रेशियस स्टोन्स का था, जिनकी पहचान मुझे नहीं थी। अलबत्ता वो हीरे नहीं थे, लेकिन हीरो जैसे कीमती बराबर थे। उसने बरसाती दरवाजे के करीब पड़ी एक टेबल पर डाल दी और हैंडबैग से एक रुमाल निकाल कर अपना मुंह माथा पोंछने लगी।
बेमौसम की बरसात है, फिर भी तैयारी से निकली आप। तैयारी? मैंने मेज़ पर पड़ी बरसाती की तरफ इशारा किया। उसने मेरी निगाहों का अनुसरण किया और फिर बड़े अनिश्चित भाव से सहमति में सर हिलाया। तशरीफ़ रखिए, जो कि उसने एक सोफ़े पर रखी और मैं उसके सामने एक सोफ़ा चेयर पर बैठ गया। अब फरमाइए, इतवार तेरह जनवरी सन 2013 की रात को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? उसने सक पकाकर मेरी ओर देखा। मिस्टर कोहली, मुझे अपनी बेवक्त की हाज़िरी का पूरा एहसास है। मैडम, मौत और क्लाइंट का कोई भरोसा नहीं, कभी भी आ सकते हैं। और मैं उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। आप यकीन जानिए, मेरी समस्या गंभीर ना होती तो मैं हरगिज़ आपको इस वक्त डिस्टर्ब ना करती। नेवर माइंड, आपको मेरे इस मुकाम की खबर थी? आ, थी तो नहीं, लेकिन निकाली किसी तरीके से। वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, बाय the way, मैं शिव मंगल तोशनीवान की पत्नी हूँ। लिहाजा उसकी बात जो मैंने सोचा था वो ठीक निकला था। शिव मंगल तोशनीवान बड़ा व्यवसायी था, धन कुबेर था, जो कि बाहर से कहीं से सुना था कि नेपाल से आकर दिल्ली में स्थापित हुआ था। बाहर से ही वो अपने साथ दौलत का अंबार लाया था, जिसको उसने दिल्ली में विभिन्न व्यवसायों में लगाया था। खूब तरक्की की थी और दिल्ली के व्यावसायिक वर्ग में अपनी पुख्ता शिनाख्त बनाई थी। इकोनॉमिक टाइम्स में अक्सर उसकी बाबत खबर होती थी, उसकी तस्वीर छपती थी, इसलिए मैं उसके नेम, फेम, अकलेम और सूरत से वाकिफ़ था। आपके हस्बैंड, प्रतिष्ठा में बोला, बड़े रसूख वाले आदमी हैं, मैं उनके नाम से वाकिफ़ हूँ। अब बताइए, आपकी आमद का क्या मैं ये मतलब लगाऊं कि इतने बड़े आदमी की बीवी को मेरी एक मामूली पीटी की प्रोफेशनल सर्विसेज की ज़रूरत है? है तो ऐसा ही, वो बोली, बशर्ते कि आपको मेरी मदद करना कबूल हो। क्या मदद चाहती हैं आप? मदद का आश्वासन पाऊँ तो बोलूँ। Madam, I am a professional, I work for a fee. मुनासिब उजरत हासिल होगी, काम मेरे रेंज में होगा तो मैं क्यों भला उसे नहीं करूँगा। फ़ीस की आप फ़िक्र ना करें मिस्टर कोहली, मुंह मांगी हासिल होगी। फिर क्या बात है, अब कहिए क्या प्रॉब्लम है आपकी? बताती हूँ, लेकिन पहले मैं आपको एक चिट्ठी दिखाना चाहती हूँ। चिट्ठी जिसके ज़रिए आप मेरे कहे से बेहतर समझ पाएंगे कि मुझे आपकी मदद की क्यों ज़रूरत है। ओके, आई सी। उसने अपने पर्स में से एक दो बार मोड़े मोड़ का तय किया हुआ कागज़ बरामद किया और मुझे सौंपा। मैंने कागज़ को खोल कर सीधा किया तो पाया उस पर दर्ज तहरीर कंप्यूटर से टंकित थी। मैंने उसे पढ़ना शुरू किया। लिखा था, Shiv Mangal Toshiman, you son of a bitch. बाईस साल पहले तूने मेरी दो बेशकीमती चीज़ों से मुझे महरूम किया था, मेरी बीवी से और हम दोनों की साझी मिल्कियत कोला खदानों में मेरे हिस्से से। कोयला खदानों को लेकर जो बिजनेस डील, जो व्यावसायिक कॉल करार हम दोनों में हुआ था, उसकी वजह से और तेरी कमिंगी की वजह से मेरी जान जाते जाते बची थी। जान तो बनाने वाले ने भली की कि बच गई, लेकिन और कुछ ना बचा। अब मैं तेरे से वो सब छीन लूँगा जो तेरे पास है, तेरी जान भी, जिस पर तू इतराता है। ये मेरा तेरे से वादा है। बाईस साल पहले का वो दिन ना मैं भूला हूँ, ना तू भूला होगा, जबकि तू मुझे नेपाल के एक बर्फीले पर्वत शिखर काउंटी टॉप पर पिकनिक के बहाने, तफरी के बहाने, एडवेंचर के बहाने ले गया था। मुझ मूर्ख का तेरे पर ऐसा एतबार था कि मैं समझ ना सका कि असल में तेरे मन में क्या था। तेरे पर भरोसा बल्कि अकीदा रखने वाला मैं उस वक्त की तेरी खुफिया, शातिर, बदकार, यार मार चाल को न समझ सका। समझना तो दूर, कोई मुझे उस बाबत खबरदार भी करता तो मुझे हरगिज़ यकीन ना होता कि तू मेरे मेरे खिलाफ, अपने दोस्त, अपने बिजनेस पार्टनर के खिलाफ कोई घिनौनी, जलील, बेगैरत चाल चल सकता था। जब संभलने का, खबरदार होने का मौका हाथ से निकल गया था, तब बहुत देर बाद मेरी समझ में आया था कि क्यों तूने मुझे आगे चलने को बर्फीले पर्वत के शिखर पर पहुँचने पहुँचने को कहा था। इसलिए कहा था ताकि तू चुपचाप मेरे पीछे पहुंचकर मुझे शिखर से धक्का दे पाता, मुझे ख़त्म कर पाता, यूँ मेरी हस्ती मिटा पाता कि बाद में जान पड़ता कि मेरी मौत एक हादसा थी, एक्सीडेंट, ना कि डेलिबरेट कोल्ड ब्लडेड मर्डर। कैसा अहमक था मैं कि तुम्हारी बातों में आकर मैंने तुम्हारे साथ वो करार किया था जो कि मेरी आंखों पर दोस्ती की, दोस्त के साथ वफादारी की पट्टी ना बंधी होती तो मुझे साफ दिखाई देता कि मेरी आइंदा मौत की भूमिका थी। हम दोनों में हुए उस करार पर जो कहता था कि हम दोनों में से कोई एक मर जाता तो दूसरा अपने आप ही पूरे बिजनेस का मालिक बन जाता। तुम्हारा सारा जोर इस बात पर था, इसी वजह पर था कि शुरू से ही तुम्हारा मकसद यार मारी था। यार को मार कर उसका बिजनेस में बराबर की हिस्सेदारी को हड़पना था। कमीने, उस घड़ी तुझे नहीं मालूम पड़ा कि जैसे कि तू चाहता था, जैसा कि तुझे निश्चित जान पड़ता था, शिखर से नीचे धकेले जाने पर मैं शिखर से नीचे की गहरी खाई की तलहटी में जाकर नहीं गिरा था।
वैसे गिरा होता तो आज तुझे छिट्टी ना लिख रहा होता। मैं रास्ते में ही पहाड़ में से प्लेटफॉर्म की तरफ बाहर निकली हुई एक बर्फीली चट्टान पर जा गिरा था और खाई के गर्भ में समा जाने की जगह वहीं अटका रह गया था। हिलने से, करवट बदलने से दहशत खाता, अपनी दाई टूटी टांग और टूटी बाँह के साथ मौत की घड़ियाँ गिनता दो दिन मैं वहाँ पड़ा रहा था, जबकि उधर से गुजरते कुछ शेरपाओं की मेरे पर निगाह पड़ी थी और उन्होंने तब तक ऐन सर पर आंख खड़ी हुई मेरी निश्चित मौत से मुझे बचाया था। एक घंटा और उनकी नज़र मेरे पर ना पड़ती तो वहाँ से मेरी लाश ही बरामद होती। वे लोग मुझे एक नज़दीकी गांव में उठाकर ले गए थे, जहाँ वक्त के साथ मेरी टूटी हड्डियाँ तो जुड़ गईं, मेरी तंदुरुस्ती तो लौट आई, लेकिन मेरी याददाश्त हमेशा के लिए चली गई। बीस साल, पूरे बीस साल मैंने नेपाल के उस छोटे से गांव में अपने अतीत से पूरी तरह से बेखबर शख्स के तौर पर गुजारे। फिर दो साल पहले एक जैसे करिश्मा हुआ, मेरी याददाश्त लौट आई। एक साल और मुझे नॉर्मल होने में, पूरी तरह से रिकवर करने में लगा। फिर तेरे से बदला लेने के लिए, तुझे तेरे किए की सख्त सज़ा सुनाने के लिए मैं नेपाल से निकला और इंडिया लौटा। इंडिया में मैंने छत्तीसगढ़ का और आगे सरगुजा का रुख किया, जहाँ कि हमारा बिजनेस ऑफिस था और जहाँ से करीब भटगांव में हमारी कोयला खदानें थी। वहाँ से मालूम हुआ कि हमारी खदानें कोयला से खाली हो चुकी थी और हमारा कॉपी रेट ऑफिस बंद हो चुका था। और तहकीकात पर मालूम हुआ कि अब तेरा ठिकाना, रिहायश और बिजनेस दोनों रायपुर में था। वहाँ पहुँचा तो पता चला कि तू वहाँ से भी शिफ्ट कर गया था और अब दिल्ली में जा बसा है। मैं दिल्ली पहुँचा। तू कोई मामूली आदमी तो था नहीं जिसकी तलाश में मुझे दिक्कत होती। तू तो बड़ा आदमी था, बड़ा बिजनेसमैन था, बड़ा बिजनेस टाइकून था, दिल्ली के रईसों के प्रतिष्ठित वर्ग में प्रतिष्ठा में स्थापित था। लिहाजा मामूली पूछताछ से मालूम पड़ गया कि दिल्ली में तू वसंत कुंज की एक आलीशान कोठी में रहता था और भीकाजी कामा प्लेस में तेरा ऑफिस था। कमीने, एक साल से मुतवातर मैं तेरे और तेरे घर बार पर, तेरी बीवी पर, ख़ासतौर से बीवी पर, क्योंकि वो मेरी बीवी है और आज भी मेरी बीवी है, निगाहें रखे हुए हूँ। विधवा तो वो नहीं है क्योंकि मैं ज़िंदा हूँ और तलाक कभी हुआ नहीं। तू मुझे ज़िंदा समझता तो उसे तलाक की किसी कार्रवाई के लिए उकसाता, लेकिन तुझे तो पूरा पूरा यकीन था कि वो विधवा थी, क्योंकि तूने ही उसे विधवा बनाया था। तेरे से बेहतर कौन जानता था, समझता था कि मैं मर चुका था। दुनिया की निगाह में वो तेरी बीवी है, लेकिन हकीकतन वो मेरी बीवी है, इसलिए तेरे बच्चे तेरे जैसे ही हरामी हैं। जब उनकी माँ का तू खाविंद नहीं हो नहीं तो वो हराम की औलाद ही तो, तो हुए।
बहरहाल, अब वो घड़ी आन पहुँची, समझ, जबकि जो तूने और श्यामली ने मेरे साथ किया, उसका सिला तुम लोगों को मिलेगा। मैं बदला लूँगा, भरपूर बदला लूँगा। अब बदला ये नहीं होगा कि कोयला खदानों की मिल्कियत और मुनाफे में मैं सूद अपना हिस्सा क्लेम करूँ या अपनी बीवी को वापस हासिल करने की कोशिश करूँगा। मेरा बदला जैसे को तैसा होगा। जो हाल तूने मेरा किया था वो मैं तेरा करूँगा, श्यामली का करूँगा। खून का बदला खून ही होता है, लिहाजा मैं एक एक करके तुम सबको मार डालूँगा। तेरी बेटी सुरभि के तो उस रास्ते पर कदम पड़ ही चुके हैं जो सीधा परलोक को जाता है। अब श्यामली की बारी है, फिर तेरा बेटा शिशिर और आखिर में तू। मौत को झेलना आसान होता है, लेकिन मौत के इंतज़ार को झेलना बहुत कठिन होता है, बल्कि साक्षात नर्क होता है। ये बात तब मैंने तब जानी जबकि जब मैं लुंज पुंज दो दिन उस बर्फीली चट्टान पर तिल तिल पल पल मर रहा था। तेरा नंबर आने तक, तेरी मौत आने तक मेरी निगाह हर क्षण तेरे पर होगी और मैं तुझे बेलिए के जाल में फंसे पंछी की तरह तड़पता फड़फड़ाता किस्तों में मरते देखने का सुख पाऊंगा। मुझे उम्मीद नहीं कि मेरे तेरे लिए क़यामत की घड़ी बनकर तेरे सामने आन खड़े होने से पहले तू पल भर को भी चैन की नींद सो पाएगा। कमीने, ये भी तेरी सज़ा है कि तू अपने परिवार को अपनी आंखों के सामने मरता देखेगा, और ये भी मेरा बदला है। अब इंतज़ार कर होनी का, जो अनहोनी बनकर तेरे सर पर नाचेगी। सुजीत तेहरान। मैंने पत्र को पूर्ववत तह किया और उसे अपने और मेहमान के बीच मौजूद टेबल पर रखा। हम्म फिर मैंने गंभीर हुंकार भरी। मैडम, ये तो सीरियस मसला ही है। क्या मतलब? वो सकपकाई। कोई प्रैक्टिकल जोक तो नहीं? प्रैक्टिकल जोक? हो नो, ऐसी वाहियात हरकतों का रिवाज तो है ही आजकल। होगा, लेकिन जो आपके सामने है वो हकीकत है। कैसे मालूम? मैं सुजीत के साइन बहुत अच्छी तरह से पहचानती हूँ। ओह, मैंने साइन ना पहचाने होते, मुझे उनकी बाबत गारंटी ना होती तो इतनी रात गए आपको डिस्टर्ब करने में यहाँ आई ही ना होती। आई सी। फिर मैं सुजीत की भाषा पहचानती हूँ, उसके अंदाज़े बयां को समझती हूँ। चिट्ठी पढ़ते वक्त मुझे लग रहा था जैसे सुजीत मेरे सामने बैठा मेरे से बातें कर रहा था। मिस्टर कोहली, इस बात में शक की कोई गुंजाइश नहीं कि इस, इस चिट्ठी को सुजीत ने लिखा है। चिट्ठी आपके मौजू हस्बैंड के नाम है, लिहाजा उनका उन्होंने पढ़ी होगी? जाहिर है। फिर आपको सौंप दी? हाँ। बस बस क्या मतलब? पुलिस के पास जाने की आपने नहीं सोची? वो खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। ये कोई मामूली चिट्ठी नहीं है, मौत का फरमान है, पूरे परिवार को ख़त्म कर देने की डंके की चोट धमकी है। मेरे ख्याल से मिस्टर तोशनीवाल को पहले ख्याल तो पुलिस के पास जाने का ही आना चाहिए था। बड़े आदमी हैं, जाते तो थाने चौकी तो ना जाते, सीधे पुलिस कमिश्नर के पास ही जाते, नहीं? जवाब में उसने एक आहा भरी। क्या हुआ मिस्टर कोहली? वो दबे स्वर में बोली, मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि मेरे हस्बैंड को मुझसे कोई मोहब्बत बाकी नहीं। अब अब तो है ही नहीं, मुझे लगता है कि पहले भी कभी नहीं थी। That's too bad. Of course it is. ऐसे रवैये की कोई ख़ास वजह है? एक नौजवान लड़की की फ़िराक में है। हो हो कब से? दो ढाई साल से। लड़की कौन है? एक लड़की, फुलझड़ी, बालगर, शोगर, उम्र में थोड़ी ही बड़ी होगी हमारी बेटी से, लेकिन मजाल है इस सिलसिले में उन्हें कोई संकोच हो, शर्मिंदगी हो। समझते हैं जवान की सोहबत करेंगे तो जवान हो जाएंगे, बल्कि समझते हैं कि हो ही गए हैं। अक्ल पर, विवेक पर रहा सा झाड़ू वो फेर देती होगी। बुढ़ापा कोई रोज़ रोज़ तो आता नहीं, एंजॉय तो करना हुआ। जी सिनेरियो मेरी समझ में आ गया मैडम, लेकिन आप कहना क्या चाहती हैं? ऐसी आशिकी में उम्रदराज आशिक को बीवी अपने रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट जान पड़ती है और उसे पीछे छुड़ा लेना कोई आसान काम नहीं होता, लेकिन पीछा छुड़ाने का तमन्ना ही हर ऐसा शख्स होता है। माफ़ कीजिएगा मैडम, मैं अभी समझा नहीं। इस चिट्ठी में दर्ज धमकी के तहत अगर सुजीत सच में मेरा कत्ल कर दे तो सोचिए मेरे हस्बैंड की कितनी बड़ी मुराद अपने आप ही पूरी हो जाएगी। ओह ओह, एक बार ये काम उनका काम हो जाए फिर वो पुलिस के पास क्या फ़ौज के पास भी चले जाएंगे। बहुत धूल की कौड़ी है मैडम। आपका कत्ल इस बात का अपने आप में सबूत होगा कि धमकी जारी करने वाला आगे भी इस रूट पर बड़ी आसानी से बढ़ सकता है। ऐसा होने का इंतज़ार करना तो अपनी हालत आ बैल मुझे माँ जैसी करना हुआ, खुदकुशी करने जैसा हुआ। एक बात और भी तो है ना जिसकी वजह से वो पुलिस के पास नहीं जाना चाहते। अच्छा, और भी है? उन्हें कतई यकीन नहीं कि ये चिट्ठी सुजीत ने लिखी है। वो इसे, जैसा कि अभी आपने कहा, प्रैक्टिकल जोक ही समझ रहे हैं। कैसे हो सकता है? चिट्ठी में ये तो दर्ज है कि उनकी बेटी सुरभि के मौत के रास्ते पर कदम पड़ चुके हैं। बेटी हो तब ना। जी, सुरभि उनकी बेटी नहीं है। मैंने उस बात पर विचार किया। क्या वो अपनी ज़ुबानी अपनी बदकारी कबूल कर रही थी?
क्या बड़ी बात थी, कलयुग था जो ना हो जाए थोड़ा था। या शायद उसे इंकलाबी ऐलान की बदकारी के अलावा कोई और वजह थी। आ, मैं सिगरेट पीऊँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा मैम? उसने इनकार में सर हिलाया। मैंने अपने ड्रेसिंग गाउन की जेब से सिगरेट निकाली और सुलगाई। तो आपने फरमाया कि सुरभि तोशनीवाल साहब की बेटी नहीं है, राइट? हाँ, वो बेचैन से भाव में बोली, लेकिन इसका जो मतलब आप निकाल रहे हैं वो गलत है। आपको मतलब है या आप आप जानती हैं मैं क्या मतलब निकाल रहा हूँ? हाँ, आपके मुंह पर लिखा है। I see, please explain. Surabhi Sujeet की बेटी है। Sujeet Sujeet, you mean Sujeet Trehan, the nasty letter writer? हाँ मैडम, ये बात तो फिर चिट्ठी पर उसके जेन्युइन होने पर सवालिया निशान लगाती है। कौन बाप होगा जो किसी गैर से बदला लेने के खातिर अपने हाथों अपनी बेटी के कत्ल का तमन्ना ही होगा? लगता है तोशनीवाल साहब की बात में ही दम है, ये चिट्ठी जाली है। लेकिन सुजीत को खबर नहीं कि सुरभि उसकी बेटी है। हाँ, मुझे उलझा रही हैं, भूल भुलैया में डाल रही हैं। कोई उलझन नहीं, कोई भूल भुलैया नहीं। सुज सुरभि सुजीत के गायब हो जाने के साढ़े सात महीने बाद पैदा हुई थी। सुरभि और शिशिर, उसका भाई, दोनों जुड़वा हैं। जब सुजीत गायब हुआ था, बकौल मिस्टर तोशनीवाल, नेपाल में एक हादसे में जान गंवा बैठा था। तब मुझे नहीं मालूम था कि मैं प्रेग्नेंट थी। मिस्टर तोशनीवाल को मालूम था? मेरे बताए तो नहीं मालूम था, लेकिन किसी तरह से मालूम पड़ गया। फिर प्री मैच्योर डिलीवरी उनकी निगाह में उनके शक को दोबारा कर दिया था, बल्कि यकीन में बदल दिया था। फिर आइंदा उनके मन में मेरे लिए जो नफ़रत उभरी थी, शायद इसकी वजह यही थी। बच्चों के साथ कैसा रवैया है उनका? वैसा ही जैसा मेरे साथ था। उनका शक यकीन में बदल जाने के बाद जाहिर है ये बात उन्हें सालती थी कि बच्चे उनके नहीं थे, मेरे से उनकी शादी का नतीजा नहीं थे। मैं क्या कर सकती थी? उस वक्त के अपने जिस्मानी हालात से मैं नावाकिफ़ थी। वाकिफ़ होती तो असलियत ज़रूर बयान करती, भले ही शादी ना होती। उसने एक सर्द आह भरी, जो कि पता नहीं असली थी या नाटक था। हर औरत जन्मजात अभिनेत्री होती है, हर नाटक होना क्या बड़ी बात थी। आखिर जब सब कुछ उजागर था, प्रत्यक्षता मैं बोला, तो तलाक की नौबत क्यों नहीं आई? तलाक की बात क्यों नहीं उठी? वजह एक कानूनी पेचीदगी थी। तोशनीवाल साहब को जिसका एहसास नहीं था, दोनों पार्टनर्स में जो ये करार हुआ था कि एक के मर जाने से दूसरा बिजनेस में उसके हिस्से का भी मालिक होता, कोर्ट को उससे इत्तेफाक नहीं हुआ था। कोर्ट में हतप्राण की विधवा को, यानी कि मुझे, उसका स्वाभाविक वारिस करार दिया गया था।
ओ, मेरे को तो जल्दी ही लगने वाला था कि तोशनीवाल साहब ने मेरे से शादी ही इसलिए की थी कि घी खिचड़ी में जाता। एक तरीके से नहीं तो दूसरे तरीके से उनका पार्टनर के हिस्से पर कब्जा बना रहता। विधवा कब्जे में तो उसका इनहेरिटेड माल भी कब्जा है। जी, क्या यही वजह थी आनन फानन शादी की? आनन फानन? क्या मतलब? शादी के आई I mean mean, आपके पहले हस्बैंड के गायब होने के साढ़े सात महीने बाद जब बच्चे भी हो गए तो शादी आनन फानन में ही हुई ना? ऐसे तो हुई, लेकिन यकीन जानिए शादी के वक्त ये बात मुझे नहीं सूझी थी। आपको तब क्या सूझा था? जो सुझाया गया था। मिस्टर तोशनीवाल दीवानगी की हद तक मेरे पर फिदा थे। तब जबकि शादी मुमकिन थी तो एक पल भी मेरे से जुदा नहीं रहना चाहते थे। आपने बोला नहीं कि अभी तो पति की चिता की राख नहीं ठंडी हुई थी? सब बोला, वो कुछ सुनने को तैयार नहीं थे। ना और नेवर जैसी सिचुएशन पैदा कर दी थी। इसलिए आपने शादी करना मंजूर कर लिया। हाँ, लेकिन खामोशी से, बिना किसी आडंबर के, बिना किसी धूमधाम के। आई सी। तो जो वजह आनन फानन शादी की थी उसी वजह से तलाक अब उनके लिए घाटे का सौदा है। बिल्कुल। हम्म। अब बताओ, इस चिट्ठी के बारे में तुम्हारे एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है? मैडम, इस मामले में मेरे को आपके हस्बैंड के ओपिनियन से ज़्यादा इत्तेफाक है। मेरे को तो फ्रॉड ही जान पड़ती है। किसी वारदात के वाक़या होने के बाईस साल बाद वारदात का प्रेत एकाएक यूं सर उठाए, ये कोई हज़म होने वाली बात नहीं। अगर ये हॉक्स है, किसी की शरारत है, तो मेरी निगाह में बेहतरीन कदम यही बनता है कि उसे पुलिस की जानकारी में लाया जाए। वो पहले ही इनकार में सर हिलाने लगी। दूसरा कदम प्राइवेट प्रोटेक्शन है, जिसका आजकल वैसे भी बहुत रिवाज है रसूख वाले लोगों में। दिल्ली में ऐसी कई सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं जो प्राइवेट प्रोटेक्शन मुहैया करवाती हैं। फैमिली के लिए ऐसी प्रोटेक्शन अवेल कीजिएगा, फिर देखिएगा दो तीन दिन में ही हकीकत सामने आ जाएगी कि ये चिट्ठी जेन्युइन है या फ्रॉड। चिट्ठी में आपकी बेटी का ख़ासतौर से जिक्र है, इसलिए उसके प्रोटेक्शन का तो ख़ासतौर से इंतज़ाम किया जाना चाहिए। इस वक्त कहाँ है वो? पता नहीं। जी आ, मेरा मतलब है इस वक्त कहाँ है पता नहीं। सुबह अपनी कार पर घर से निकली थी, अभी मेरे यहाँ के लिए रवाना होने के वक्त तक तो वो वापस नहीं लौटी थी। उसका यूँ सारा सारा दिन घर से बाहर रहना आम बात है? आम बात तो नहीं है, लेकिन कभी कभार कभी कभार you know how young girls are nowadays, independent, खुद मुख्तार, हेड स्ट्रॉन्ग, यही समझ लो। घर से निकलते वक्त बोल के तो गई होगी कि कहाँ जा रही थी।
हाँ, बोल के तो गई थी कि फ्रेंड के साथ लंबी तफरी का प्रोग्राम था। फ्रेंड? गर्लफ्रेंड भाई, सखी, सहेली, हम उम्र। हाय सी। स्वाति नाम है, स्वाति सलूजा, महिपालपुर में रहती है। रात हो जाने पर उसने फ़ोन पर आपको बोला था कि वो वहाँ थी या रात वहीं सखी के पास रुकने वाली थी? नहीं, जब रात पड़ गई थी तो फ़िक्रमंद होकर मैंने ही फ़ोन किया था। सुरभि को। पहले उसको, फिर स्वाति को। सुरभि का फ़ोन स्विच ऑफ था और स्वाति से जवाब मिला था कि छः बजे के करीब दो खेल गांव में अंसल मॉल में उससे अलग हो गई थी और अपने घर लौट आई थी। उसके बाद से सुरभि की उसे कोई खबर नहीं थी। और कहाँ गई हो सकती थी वो? किसी और सहेली के घर? उसने अनभिज्ञता से कंधे उचकाए। या कहीं और? वो कई क्षण खामोश रही, फिर हिचकिचाती सी बोली, एक्चुअली छतरपुर में मेरे हस्बैंड का एक फार्म हाउस है, तोशनीवाल फार्म हाउस के नाम से, लेकिन वो अकेले वहाँ कभी नहीं जाती। ठीक है, लेकिन जाने पर पाबंदी तो नहीं होगी ना? आखिर मालिक की बेटी है। वो फार्म हालिया खरीद है और वो अभी इतना वेल इक्विप्ड नहीं है कि सुबह वहाँ ओवरनाइट रहना सोचता उसको। पता करने में तो फिर भी मैं नहीं समझता कि कोई हर्ज था। दस बजे के करीब मैंने वहाँ फ़ोन किया था तो लैंडलाइन की घंटी बजती रही थी, कोई जवाब नहीं मिला था। मिलता तो कौन जवाब देता? एक केयर टेकर है ना वहाँ। ठीक है, मोबाइल नहीं है उसके पास। होगा, लेकिन मुझे नंबर की खबर नहीं। वहाँ का चक्कर लगाना नहीं सूझा आपको? क्या? मेरे पास पहुँचने में आपने भगवान दास रोड तक का लंबा फासला तय किया। छतरपुर और वसंत कुंज के बीच का फासला तो इससे एक तिहाई भी नहीं। वो खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। मैं अपलक उसकी तरफ देखता रहा। मैं घबराई हुई थी, वो दबे स्वर में बोली। ये चिट्ठी पढ़ चुकने के बाद से मेरे होश उड़ गए थे। चिट्ठी की लाइन हथौड़े की तरह मेरे जहन में बसती थी कि सुरभि के कदम उस रास्ते पर पड़ भी चुके थे जो सीधा परलोक को जाता था। इस वजह से आपको फार्म हाउस का फेरा लगाने का ख्याल नहीं आया? यही समझ लीजिए। हम्म, मैंने विचारपूर्ण हुंकार भरी और सिगरेट का लंबा कश खींचा। मैं इस बात के मतलब पर जाऊं? उसका स्वर और भी दब गया। तो मेरे प्राण कँपते हैं। उसने असहाय भाव से गर्दन हिलाई, फिर बोली, तो तुम्हारे पास बेहतरीन राय यही है कि तोशनीवाल साहब चिट्ठी लेकर पुलिस के पास जाएं।
हर्ज तो बिल्कुल भी नहीं है इसमें, मैंने सावधान पूर्वक स्वर में कहा। क्या करने जाएं, लाश बरामद करवाने के लिए? आखिरी शब्द कहते उसका गला भर आया, आंखें नम हो उठी। उसने पर्स में से एक रुमाल बरामद किया और अपना मुंह छुपाकर धीरे धीरे सुबकने लगी। क्या फिर ड्रामा, हाई वोल्टेज। हौसला रखिए, मैं सांत्वनापूर्ण स्वर में बोला। कुछ नहीं होगा मैम। तुम्हें क्या मालूम? रुमाल पर से मुंह उठाते हुए वो बोली। मालूम तो नहीं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ, बल्कि दुआ करता हूँ कि कुछ ना हो। तुम समझते हो रात की इस घड़ी में नौजवान बेटी की सलामती के लिए मरी जा रही माँ तुम्हारी दुआ हासिल करने के लिए यहाँ आई है? मैं हड़बड़ाया। और क्या चाहती हैं आप? जो कहें मैं करने को तैयार हूँ। क्या करने के लिए तैयार हो? उसके लहजे में तलखी आई। पुलिस के पास जाने जैसी कोई और राय देने के लिए तैयार हो या? तभी फ़ोन की घंटी बजी। वो खामोश हो गई। आशंकित आशंकित भाव से उसने मेरी तरफ देखा। मैंने अनभिज्ञता से कंधे उचकाए। घंटी बजती रही। आपके यहाँ आमद की किसी को खबर है? मैंने पूछा। मैंने, वो नर्वस भाव में बोली, अपने हस्बैंड को बताने की कोशिश की थी, लेकिन उन्होंने सुनने में कोई रुचि नहीं दिखाई थी। पीठ फेर कर सो गए थे। और किसी को? उसने इनकार में सर हिलाया। मैं उठकर फ़ोन के पास पहुंचा। मैंने कॉल रिसीव की। कोहली? आवाज़ मैंने तुरंत पहचानी। लाइन पर इंस्पेक्टर देवेंद्र यादव था। यादव फ्लाइंग स्क्वाड के उस दस्ते से संबंध था जो खास हेडक्वार्टर से केवल कत्ल के केसों के तफ्तीश के लिए भेजा जाता था। और कौन रात इस इसकी घड़ी में बोलेगा? शाहरुख खान? बकवास नहीं कोहली, बकवास नहीं। रात की एक घड़ी तुम्हारे लिए ही नहीं, मेरे लिए भी। फिर तुम तो घर पर बैठे हो। क्या बात है? मैं बदले स्वर में बोला। मिसेस तोशनीवाल, श्यामली तोशनीवाल पहुंची तुम्हारे पास? जवाब देने की जगह मैंने माउथ पीस पर हाथ रखा और अपने मेहमान से संबोधित हुआ। आपके बारे में पूछा जा रहा है। आप तो कहती थी कि आपके यहाँ आमद की किसी को खबर नहीं थी। ठीक कहा था मैंने, वो बेचैन भाव से बोली। यकीन करो मेरा। कोहली? यादव उतावले भाव से बोला। हाँ। माउथ पीस से हाथ हटाकर मैं बोला। सो गए क्या? नहीं। तो जवाब क्यों नहीं देता? हाँ पहुंची, अभी भी यहीं है। क्यों पूछ रहे हो? क्योंकि उसका हस्बैंड शिव मंगल तोशनीवाल पूछ रहा है। सौ नंबर पर कॉल लगा दी उसने। कहता है तुमसे मिलने गई थी, लौटी नहीं। इसलिए मैं जिम्मेदार, गुनाहगार नहीं। लेकिन सौ नंबर की कॉल से तुम्हारा क्या वास्ता? मेरा वास्ता कत्ल से ही नहीं, कत्ल के अंदेशे से भी होता है। आई बात समझ में?
आई तो इस वक्त कत्ल के अंदेश की तफ्तीश पर हो। कत्ल की तफ्तीश पर भी। क्या? एक घंटा पहले छतरपुर के इलाके में एक नौजवान लड़की की लाश बरामद हुई है एक फार्म हाउस से। फार्म हाउस का नाम तोशनीवाल फार्म। क्या समझे? जो मैं समझा वो मेरे से ज़बान पर लाते ना बना। नौजवान लड़की? फिर सावधानी भरे स्वर में बोला, हाँ, खूबसूरत, मॉडर्न, नौजवान, उम्र का अंदाज़ा बीस इक्कीस, बाई कनपट्टी पे गोली, गन तब भी हाथ में, तत्काल मौत, खुदकुशी। पहली नज़र में तो यही लगता है। मरने वाले की शिनाख्त हुई? हाँ, सुरभि तोशनीवाल, शिव मंगल तोशनीवाल की बेटी। वो वो वहाँ क्या कर रही थी? क्या कर रही थी? वही जो मालिक अपनी मिल्कियत में करता है। उसका बाप मालिक था उस प्रॉपर्टी का, उस पर क्या पाबंदी आयद होती है कि वो मौजूद ना हो मामले में? ठीक, तुमने बोला माँ अभी वहीं है, खबर कर देना उसको। ओके। संबंध विच्छेद हो गया। रिसीवर क्रेडर पर रख कर मैं वापस घूमा तो वहीं थमक कर खड़ा हो गया। मेरी मेहमान जिस सोफे पर बैठी थी उसके करीब फर्श पर अचेत लुढ़की पड़ी थी। उसका चेहरा कागज़ की तरह सफ़ेद था और लगता था जैसे अचेत ना हो, मर गई हो। तौबा! अंजना! मैंने आवाज़ लगाई। वहाँ से कूच के लिए पूरी तरह से तैयार वो चौखट पर प्रकट हुई। क्या है? वो रूखे स्वर में बोली। अरे दिखाई नहीं देता क्या है? इसे उठाकर सोफे पर लिटाने में मेरी मदद करो। क्या हुआ इसे? क्या किया तुमने इसके साथ? मैंने कुछ नहीं किया। तो बेहोश क्यों हो गई? नीचे कैसे गिर गई? ज़रूर तुमने कोई ज़बरदस्ती। अरे सदमा लगा है मेरी माँ। शरीफ औरत के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करोगे तो नहीं लगेगा सदमा उसे? बेटी की मौत का सदमा कमबख्त। क्या? इसकी जवान बेटी का कत्ल हो गया है। खबर सुनते ही इस हाल में पहुंच गई है। गनीमत है कि धड़का ना लग गया, मर ना गई हो। ओह, अब हिल। हम दोनों ने मिलकर बेहोश मेहमान को वापस सोफे पर लिटाया। मैंने पानी की बोतल काबू में की और उसके मुंह पर छींटे मारे। वो कुनमुनाई। मैंने जबरन उसे दो घूंट पानी पिलाया। खांकती करहाती अधिकतर पानी वापस उगलते वो उठ कर बैठ गई। मेरी बच्ची! कांपती सी वो बड़ी मुश्किल से बोल पाई, मेरी बच्ची। कैसे जाना? मैं बोला। अभी फ़ोन पर दूसरी तरफ से आती आवाज़ भी सुनाई दे गई। आ, हाँ हाँ हाँ। शाम को निकली बीवी घर ना लौटी, फिक्र हो गई, पुलिस को कॉल लगा दी। बेटी सुबह से निकली घर ना लौटी, उसकी ऐसी फिक्र नहीं की, ऐसा क्यों? बेटी उसकी नहीं है ना?
आपसे भी आपने बोला कोई मोहब्बत बाकी नहीं। अब मैं क्या कहूँ? वो सुबकने लगी, मेरी बच्ची, मेरी बच्ची। धीरज रखिए मैडम। देखा देखा क्या किया उसने। अभी भी कहते हो चिट्ठी फर्जी है, प्रैक्टिकल जोक है, हॉक्स है। मैं खामोश रहा। जो उसने कहा कर दिखाया। मेरा पति मजाक मजाक भसता रहा और लड़की जान से चली गई। काश काश तुमने संजीदगी से मेरी बात सुनी होती और वक्त रहते उस पर अमल किया होता। कैसे पीडी हो, कैसी सर्विस करते हो क्लाइंट की, शर्म आनी चाहिए। क्लाइंट कब बनी आप मेरी? जब जब मैं यहाँ आ गई तो। अरे क्लाइंटल कब की मैंने, रिटेन कब किया आपने मुझे? सब लफाजी है, लिप सर्विस है। I hate you mister Kohli, मुझे अफसोस है मैं यहाँ आई। वो उठ खड़ी हुई, उस टेबल पर पहुंची जहां उसकी बरसाती पड़ी थी। उसे पहनने की कोशिश करने लगी। अब बारिश नहीं हो रही बाहर, मैं धीरे से बोला। वो ठिठकी। फिर उसने बरसाती को दोहरी करके अपनी बाईं बाह पर डाल ली और मैं इन डोल की ओर बढ़ी। कहाँ जा रही हैं? अपनी बेटी के पास, जहाँ मुझे होना चाहिए। बिना वापस घूमे वो बोली, मैं लेकर चलता हूँ आपको। वक्त पर काम नहीं आए तो अब दया भाव दिखाने का क्या फ़ायदा? वक्त हासिल कब हुआ मुझे काम आने के लिए मैडम? भूल गई चिट्ठी में क्या लिखा था? ये कि आपकी बेटी पहले ही परलोक की राह की राही बन चुकी थी, आपके यहाँ कदम भी रखने से पहले। फिर भी आपको गिला कि वक्त रहते मैंने कुछ नहीं किया। क्या करता? काल का पहिया वापस फेर के दिखाता। मैं जासूस हूँ, जादूगर नहीं हूँ। तुम तुम कुछ नहीं कर सकते। हाँ, मुर्दे को ज़िंदा नहीं कर सकता, लेकिन कातिल को तलाश करने की, उसको गिरफ्तार कराने की, उसको उसके किए की सज़ा दिलाने की कोशिश कर सकता हूँ। वक्त रहते वो पकड़ा जाएगा तो कम से कम अपनी करतूत को दोबारा दोहराएगा नहीं, तो आपका बेटा, आपका पति और खुद आप सलामत रहेंगी। वो वापस घूमी, भारी कदमों से चलती मेरी करीब पहुंची। मिस्टर कोहली, फिर कातर भाव में बोली, मुझे अफसोस है मैंने आपको बुरा भला कहा, मैं दिल से शर्मिंदा हूँ। नेवर माइंड, लेकिन अब तो कबूल करो कि चिट्ठी फर्जी नहीं है। कर लिया। देर की मैंने तुम्हारे पास आने में, जल्दी आ जाना चाहिए था। वक्त रहते आती तो शायद सुरभि बच जाती। गुनाहगार हूँ मैं अपनी बेटी की, हे भगवान। और वो फूट फूट कर रोने लगी। खामोश हो जाइए मैम, हो सकता है जो लाश बरामद हुई है वो आपकी बेटी की ना हो। उसके रुदन को ब्रेक लगा। ऐसा हो सकता है? होने को क्या नहीं हो सकता इस फानी दुनिया में, फिर उम्मीद पर दुनिया कायम है। आंसू पूछिए। सहमति में सर हिलाते उसने फिर रुमाल निकाला और वही काम किया। मुझे मुझे डर लग रहा है। आप कतई कतई बिल्कुल मत डरिए मैम। डरना तो अब सुजीत त्रेहन नाम के कातिल को होगा। बहुत जल्द वो कानून के लंबे हाथ उसकी गर्दन के गिर्द होंगे।
तुम कोशिश करोगे ना कि ऐसा जल्दी से जल्दी हो? ज़रूर, यकीनन। I will give my hundred percent to this case ma'am. Thank you. तुम्हारी फ़ीस मैं ले लूँगा। नहीं, मैं लेकर आई हूँ। मैडम, मैंने बोला ना। मैं खामोश हो गया। तब तक वो अपने पर्स से एक चेक बरामद कर चुकी थी। उसने मुझे चेक सौंपा। मैंने चेक पर वहाँ निगाह डाली जहाँ रकम दर्ज होती थी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ज़ीरो, यानी एक लाख रुपया। जबकि मैं बताता तो उससे आधी रकम भी बतौर रिटेनर मुझे बाखुशी कबूल होती। सुधीर कोहली, मैंने मन ही मन खुद अपनी पीठ थपथपाई। The lucky bastard. ले लूँगा ले लूँगा, मुलाहजे का भजन था, ले ही लेनी थी। कोई वॉलेंटियर तो था नहीं, यूअर्स ट्रूली। फिर घोड़ा घास से यारी तो नहीं कर सकता ना। अरे करेगा तो खाएगा क्या। Thank you ma'am, प्रत्यक्षता मैं बोला। सर हिलाकर उसने मेरा thank you कबूल किया। फिर यूँ अंजना की ओर घूमी जैसे पहली बार उसे वहाँ उसकी मौजूदगी का एहसास हुआ। ये ये कौन है? ये थी, मैंने बोला। मतलब समझिए जा नहीं रही, जा चुकी है। सुधीर कोहली? दांत कटकटाती अंजना बोली, you son of the bitch. Original my dear, the very first. मैं धीरे से मुस्कुराता हुआ बोला, इस जगत प्रसिद्ध बिच ने जितने सन पैदा किए हैं उनमें सबसे पहला, पहलौटी का। पाँव पटकती तो वो वहाँ से रुखसत हुई। अब पाँच मिनट वापस सोफे पर विराजिए, मैं ज़रा चेंज करके आता हूँ। पीछे से मैं शामली को मुखातिब हुआ। उसने सहमति में सर हिलाया। मैं बेडरूम में दाखिल हुआ और मैंने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया। कुछ क्षण में वहीं ठिठक कर खड़ा रहा और उस घड़ी जो मेरे जहन में घुमड़ रहा था उस पर विचार करता रहा। विचार करता रहा और सोचता रहा कि क्यों मुझे लग रहा था कि मेरी बेवक्त की मेहमान श्यामली तोशनीवाल को वहाँ कदम रखने से पहले ही खबर थी कि उसकी बेटी मर चुकी थी। पुलिस की टेलीफोन कॉल से उसे बेटी की मौत की खबर लगी होना उसका टोटल ड्रामा था। क्या पतंगबाज औरत थी और पता नहीं किस फिराक में थी। हम छतरपुर पहुँचे। बारिश तब नहीं हो रही थी और अंधेरे में ये कहना मुहाल था कि मेरे फ्लैट से 20 किलोमीटर दूर के उस इलाके में बारिश हुई ही नहीं थी या होकर बंद हो चुकी थी। तोशनीवाल फार्म की बाउंड्री वॉल में एक विशाल फाटक था जो उस घड़ी पूरा खुला हुआ था और उसके पल्ले आजू बाजू के विशाल पिलर्स के पीछे छुपे हुए थे। आगे एक लंबा ड्राइव वे था जिसके सिरे पर एक बहुत बड़ा अहाता था जिसमें फार्म हाउस की एक मंजिला इमारत थी। आते में बाईं ओर तीन गाड़ियाँ खड़ी थीं जिनमें से एक पीसीआर वैन थी और जिसके दोनों तरफ बड़ा बड़ा स्पेशल स्क्वाड दिल्ली पुलिस लिखा था। वो वैन वहाँ inspector Devendra Yadav officer in charge special squad की मौजूदगी की परिचायक थी।
स्पेशल स्क्वाड पुलिस का वो दस्ता जो सिर्फ कत्ल के केसों की तफ्तीश के लिए भेजा जाता था। लिहाजा दिल्ली में कत्ल की हर वारदात में इंस्पेक्टर देवेंद्र यादव की हाजिरी और दखल निश्चित था। दूसरी कार एक पुलिस जीप की थी और तीसरी एक एम्बेसडर थी। जीप ज़रूर लोकल थाने की थी, कार भी वहीं की हो सकती थी, लेकिन ये भी मुमकिन था कि वो पुलिस लैब से आए एक्सपर्ट्स की थी। मैंने अपनी कार को उन गाड़ियों से विपरीत दिशा में कंपाउंड के दूसरे बाजू में पार किया। मैडम, मैं बोला, अभी आप यहीं ठहरिए, मैं भीतर के हालात मालूम करता हूँ और फिर आपको खबर करता हूँ। लेकिन उसने बेचैनी से कुछ कहना चाहा। मैडम, अगर मरने वाली आपकी बेटी नहीं है तो भीतर आपका कोई काम नहीं है। लेकिन अगर वो सुरभि, मैं मालूम करता हूँ ना, ओके। हिचकिचाते हुए उसने सहमति में सर हिलाया। कार से निकल कर मैं आगे बढ़ा। मैंने फार्म हाउस के कवर ड्राइव में कवर ड्राइव वे में कदम रखा तो एक वर्दीधारी सिपाही मेन डोर के सामने के बरामदे की ओर तीन सीढ़ियाँ उतरा और मजबूती से मेरा रास्ता रोका खड़ा हो गया। कौन हो? वो कर्कश स्वर में बोला। कहाँ जा रहे हो? सुधीर कोहली हूँ, मैं जब्त करके बोला। पीडी हूँ, इंस्पेक्टर देवेंद्र यादव का दोस्त। भीतर मौका वारदात पर जा रहा हूँ। उसने गौर से मेरी सूरत का मुआयना किया। मुझे ऐसा ना लगा कि उसने मेरी सूरत से या मेरे नाम से मुझे पहचाना था। यहीं ठहरो, वो पूर्ववत कर्कश स्वर में बोला। मैंने सहमति में सर हिलाया। वो भीतर गया और उल्टे पांव वापस लौटा। जाओ। मैं भीतर दाखिल हुआ। मेन हॉल में मुझे पांच पुलिसियों के दर्शन हुए। उनमें से एक ने इंस्पेक्टर देवेंद्र यादव तो होना ही था, दूसरा उसका मातहत युवा सब इंस्पेक्टर गिरीश तोमर था, तीसरा मतवाल चंद नाम का इंस्पेक्टर था जिसको मैं पहचानता था और पहले से जानता था कि मेहरौली थाने का एसएचओ था। चौथा एक मेरे लिए नितांत अजनबी सब इंस्पेक्टर था और पांचवा जो कि वहाँ मौजूद इकलौता शख्स था जो वर्दी में नहीं था, जो सूरत से तो पुलिसिया ही जान पड़ता था लेकिन टेक्निकल स्टाफ से भी हो सकता था। मतवाल चंद की मेरे पर निगाह पड़ी तो तत्काल उसके चेहरे पर अस्पसन्नता के भाव आए। उसने मेरी तरफ यूं देखा जैसे मैं कोई ऐसी डिश थी जिसका उसने ऑर्डर नहीं दिया था। ऐसे ही मिजाज था उसका आदतन, सख्त, खुंदकी, असहिष्णुतापूर्ण। मैंने अभिवादन किया, यूं कि एक ही में सबको शुमार कर लिया। हाओ भाई पीढ़ी साहब, यादव बोला। मैंने खास उसका अभिवादन फिर किया। इसका यहाँ क्या काम है? मतवाल चंद बोला। उसके सवाल से और सवाल करने के लहजे से ही मैं समझ गया कि वो भी मुझे भूला नहीं था।
शायद निकल आए कुछ। यादव सहज भाव से बोला, ये मरने वाली की माँ से वाकिफ़ है। माँ श्यामली तोशनीवाल अभी थोड़ी देर पहले इसके फ्लैट पर इसके साथ थी। वो मेरी तरफ घूमा। अब कहाँ है? बाहर मेरी कार में बैठी है, मैं बोला। उसे खबर लग गई? हम्म, लग गई, लेकिन उम्मीद के खिलाफ उम्मीद कर रही है कि शायद मकतूला उसकी बेटी सुरभि ना हो। वही है, शक की कोई गुंजाइश नहीं, पक्की पुख्ता शुनाख्त हुई है। कैसे मरी? फ़ोन पर बोला तो था, खुदकुशी। कत्ल की कोई गुंजाइश नहीं। एस एच ओ साहब से पूछो। मैंने मतवाल चंद की तरफ देखा। ना भी हो तो दूसरे पहलू पर भी विचार करना पड़ता है, वो भुनभुनाया। दूसरा पहलू यानी कि कत्ल वाला? हाँ, जो दिखाई देता है वो कातिल का स्टेज किया कवर आप भी हो सकता है, लेकिन यादव साहब को तो मेरी राय से इत्तेफाक नहीं। ओपन एंड शट केस है सुसाइड का। बुलेट के एंट्री वुंड के आसपास कनपट्टी पर, चेहरे पर जले बारूद के कण छिटके साफ पता चलते थे। फिर गए खुद उसके हाथ, फिर गन खुद उसके हाथ में। क्लियर केस है यार खुदकुशी का। खुदकुशी की वजह मालूम पड़ेगी, सामने आएगी, अभी तो शुरुआत है तफ्तीश की। लाश कहाँ है? उठवा दी गई है, पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी गई है। इतनी जल्दी? परिवार वालों को शिनाख्त का तो मौका देते। वो मौका मोर्ग में भी हासिल हो सकता है। फिर भी राजधानी के कुछ हालिया हाल की वजह से आजकल पुलिस पर बहुत प्रेशर है, बहुत हेटी है, बहुत किरकिरी हो रही है पुलिस की, इसलिए मुस्तैदी दिखाना ज़रूरी था। फिर मेरे माँ को यहाँ लाने का फ़ायदा ही क्या हुआ? देर की तुमने यहाँ लाने में, तुम्हारे आने से थोड़ी देर पहले तो उठवाई लाश। हम्म, अभी भी क्या आफत आ गई है, सफदरजंग की मोर्ग में गई है लाश, माँ वहाँ जाकर शिनाख्त कर सकती है।